Friends, welcome to couch coffee books. पिछले वीडियो में हमने सांगा के चार पुत्रों के बारे में पढ़ा था, जिनमें थे भोजराज, दूसरे पुत्र थे रतन सिंह, फिर राणा विक्रमादित्य और राणा उदय सिंह। हमने देखा था कि भोजराज जो सांगा के सबसे बड़े बेटे थे और उनकी शादी मीराबाई से हुई थी। उसके बाद रतन सिंह के बारे में देखा कि सांगा की मृत्यु के बाद वो मेवाड़ के राजा बने और बूंदा, बूंदी के सूरजमल के खिलाफ लड़ते हुए मारे गए थे। फिर राणा विक्रमादित्य, जिनकी माता कर्मावती थी, हाड़ी रानी बूंदी, और संरक्षिका भी वही बनी थी राणा विक्रमादित्य की, और उनके समय में गुजरात के बहादुर शाह ने मेवाड़ पर दो बार दो बार आक्रमण किए। पहली बार तो कर्मावती ने रणथंभौर का किला देकर संधि कर ली थी, लेकिन जब दूसरी बार बहादुर शाह ने पुनः आक्रमण किया तो कर्मावती ने हुमायूं को राखी भेजकर सहायता मांगी थी, लेकिन वो समय पर सहायता नहीं कर पाया और वहाँ पर चित्तौड़ में दूसरा साका हुआ। कर्मावती ने जौहर किया और देवलिया के बाघ सिंह ने के, केस, केसरिया किया था। बनवीर को मेवाड़ का प्रशासक बनाया गया और उसने विक्रमादित्य की हत्या कर दी। वो उदय सिंह की भी हत्या करना चाहता था, लेकिन पन्नाधाय ने अपने पुत्र चंदन का बलिदान देकर उदय सिंह को बचाया। फिर हमने मावली का युद्ध देखा, जिसमें उदय सिंह ने बनवीर को हराकर और मेवाड़ पर अधिकार कर लिया और स्वयं राजा बन गए। उदय udaipur की स्थापना की, उदयसागर झील का निर्माण करवाया। फिर चित्तौड़ का तीसरा साका हुआ, जब अकबर ने आक्रमण किया तो उदय सिंह तो गिरवा की पहाड़ियों में चले गए और चित्तौड़गढ़ किले की जिम्मेदारी जयमल फत्ता को दे दी और वहाँ पर तीसरा साका हुआ। फूल कंवर के नेतृत्व में जौहर किया गया, जयमल फत्ता के नेतृत्व में केसरिया किया गया। और जयमल ने कल्ला राठौड़ को के कंधों पर बैठकर युद्ध किया, इसलिए कल्ला राठौड़ को चार हाथों का देवता कहा जाता है। जयमल तो मेड़ता के राजा थे, फत्ता आमेट या rajsamand के सामंत थे और फूल कंवर जयमल की बहन थी और फत्ता की रानी थी। और जिस बंदूक से जयमल घायल हुए थे उसका नाम था संग्राम। फिर हमने महाराणा प्रताप के बारे में देखा। उनके पिता उदय सिंह, माता जयवंता बाई थी। जन्म उनका कुंभलगढ़ में हुआ था। उनकी रानी अजबदेव पंवार थी। उनका पहला राजतिलक गोगुंदा में किया गया, सलूम्बर के सामंत कृष्णदास चूंडावत के द्वारा। फिर उनका विधिवत राजतिलक हुआ था कुंभलगढ़ के किले में। अकबर ने चार दूत भेजे थे महाराणा प्रताप को समझाने के लिए, जलाल खां कोरची, मान सिंह, भगवंत दास, टोडरमल। हल्दी घाटी का युद्ध, उसमें प्रताप के सहयोगी थे कृष्णदास चूंडावत जो कि सलूम्बर के थे, <clears throat> रामशाह तोमर, हाकिम खां सूर, पूंजा भील और अकबर के सेनापति थे मान सिंह व आसफ खां। महाराणा प्रताप जब युद्ध भूमि से बाहर हो जाते हैं चेतक के घायल होने पर, तो झाला मान या झाला बीदा ने युद्ध का नेतृत्व किया। क्वेश्चन था कि अकबर के आने की झूठी सूचना किसने फैलाई, तो मेहत्तर खां ने।
मानसिंह प्रताप को अकबर की अधीनता स्वीकार करने में असफल रहा, इसलिए अकबर ने मानसिंह और आसफ खां का दरबार में आना बंद कर दिया। अलग अलग इतिहासकारों ने नाम दिए हैं हल्दी घाटी को। अबुल फजल ने खमनौर का युद्ध बोला है, बदायूनी ने गोगुंदा, जेम्स टॉड ने मेवाड़ की थर्मोपोली और आदर्शीलाल श्रीवास्तव इसे बादशाह बाग का युद्ध कहते हैं। फिर हमने देखा कि अकबर ने मेवाड़ पर आक्रमण करके इसका नाम मोहम्मदाबाद रख दिया था। एक शेरपुर घटना थी, उसके बारे में मैंने बताया था आपको। हल्दी घाटी युद्ध में हाथियों के नाम थे, प्रताप के राम प्रसाद और लूणा। राम प्रसाद का नाम अकबर ने पीर प्रसाद रख दिया था। मुगलों के हाथी थे मर्दाना और गजमुक्ता। तो ये सब था। अब हम आगे देखते हैं amar singh फर्स्ट के बारे में, जो कि महाराणा प्रताप के पुत्र थे और महाराणा प्रताप जितने ही वीर और शक्तिशाली थे। इनके समय में जो सबसे बड़ी घटना थी वो थी मुगल मेवाड़ संधि। हुआ क्या कि ये लोग पहाड़ियों में छुपकर हमला किया करते थे और मुग़ल इनको युद्ध भी नहीं कर पा रहे थे सामने से और पराजित भी नहीं कर पा रहे थे। तो इन्होंने वहाँ की जनता को परेशान करना शुरू कर दिया। मुग़लों ने मेवाड़ की जनता को परेशान करना शुरू कर दिया। जनता गुहार लगाती हुई कर्ण सिंह के पास आई। कर्ण सिंह amar singh के बेटे थे, इनके पास आई और इनको बोला कि हमारी रक्षा कीजिए, हमने शुरू से आपके साथ समर्थन में रहे हैं, युद्ध किया है आपके साथ, लेकिन अब और नहीं होता। कर्ण सिंह को लगा अब कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ का मतलब था युद्ध करना पड़ेगा। लेकिन उस समय मेवाड़ की शक्ति इतनी ज़्यादा नहीं थी कि वो सामने आमने सामने का युद्ध कर सकते थे मुग़लों के साथ, और जनता को बचाना भी ज़रूरी था, जनता परेशान हो रही थी। तो कर्ण सिंह amar singh के पास गए और बोला कि हम संधि कर लेते हैं उनके साथ। amar singh शुरू में तो मना कर रहे थे कि मैं महाराणा प्रताप का बेटा हूँ और तुम मुझे संधि करने के लिए बोल रहे हो मुग़लों के साथ, ये तो हो ही नहीं सकता। लेकिन बाद में जब सारे सामंतों ने समझाया कि अब स्थिति अलग हो चुकी है, जनता को परेशान किया जा रहा है, तो फिर amar singh ने बोला कि ठीक है, तुम संधि कर लो, लेकिन शासन भी तुम ही संभाल लेना। और वो इस संधि के बिल्कुल भी पक्ष में नहीं थे, लेकिन जनता की मजबूरियों को देखते हुए उन्हें ये करनी पड़ी। तो इस संधि में जो amar singh फर्स्ट और जहांगीर के बीच में हुई थी ये संधि, मुग़लों की तरफ से जहांगीर था। इसकी शर्तें थी। पहली शर्त तो ये थी, अब तक क्या होता था कि मुग़ल दरबार में मेवाड़ का राणा जाया करता था, जो संधि करता था वो राणा जाया करता था, यानी यहाँ पर amar singh ने फर्स्ट ने की थी, तो amar singh को जाना था मुग़ल दरबार में। लेकिन चूंकि ये संधि के पक्ष में नहीं थे और उन्होंने कर्ण सिंह को बोल दिया था कि तुम ही संभालो ये काम, तो पहली बार ऐसा हुआ कि मुग़ल दरबार में मेवाड़ का युवराज गया था।
दूसरा, मेवाड़ मुगलों को एक हज़ार घुड़सवारों की सहायता प्रदान करेगा, ये इस संधि की शर्त थी। तीसरा ये था कि चित्तौड़ का किला जो अकबर के समय इन्होंने कब्जे में कर लिया था, इन्होंने कहा कि वो तुम्हें वापस तो मिल जाएगा मेवाड़ को, लेकिन उसका पुनर्निर्माण नहीं करवा सकते। चित्तौड़ का किला वापस दे दिया जाएगा मेवाड़ को, लेकिन उसका पुनर्निर्माण नहीं करवा सकते। और चौथा ये मेवाड़ और मुगलों के बीच के जो वैवाहिक संबंध थे उनको अब नहीं किया जाएगा। आगे से मुगलों और मेवाड़ के बीच में कोई भी वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं किए जाएंगे। तो ये इस संधि की चार प्रमुख शर्तें थीं। आगे चलते हैं। इस संधि का महत्व क्या था? एक तो महत्व ये था कि सांगा और प्रताप के समय से चली आ रही स्वतंत्रता की भावना का पतन हुआ। सांगा ने भी बहुत युद्ध लड़े थे, उनके शरीर पर अस्सी घाव थे। प्रताप हमेशा से ही विरोध करते रहे थे और अपनी स्वतंत्रता के लिए जिए, तो वो स्वतंत्रता की जो भावना चली आ रही थी उसका पतन कहीं ना कहीं हो गया था। दूसरा हुआ कि जब युद्ध बंद हो गया तो शांति स्थापित हो गई चारों ओर, और जब शांति स्थापित हुई तो कलात्मक गतिविधियों को बढ़ावा मिला। कला, लिटरेचर, आर्किटेक्चर, इस तरह की चीज़ों को बढ़ावा मिला, क्योंकि जो पैसा पहले युद्ध में सैनिकों पे खर्च किया जाता था, अब शांति का काल आ गया था तो वो इन कलात्मक गतिविधियों पर खर्च किया जा सकता था। तो ये इस संधि के महत्व थे। जब युवराज कर्ण सिंह जहांगीर के दरबार में गए, मैंने बताया था कि मेवाड़ का राणा जाया करता था, लेकिन अब युवराज गया था, तो कर्ण सिंह को पाँच हज़ार का मनसबदार बना दिया गया था। मनसबदार एक तरह की उपाधि होती थी, तो जो जैसे एक हज़ार का मनसबदार, दो हज़ार का, चार हज़ार का, पाँच हज़ार का, तो जिसको जितने ज़्यादा मनसब मिलते थे उसका स्टेटस उतना ही ऊंचा होता था। तो ऐसा बताते हैं कि पाँच हज़ार का मनसबदार मुग़ल जो राजपूत थे या बहुत ही उनके <coughs> मुग़लों को ही दिया जाता था, लेकिन ऐसा पहली बार हुआ कि युवराज कर्ण सिंह को जहांगीर ने पाँच हज़ार का मनसब दे दिया था। और जहांगीर ने आगरा के किले में कर्ण सिंह और amar singh फर्स्ट की मूर्तियां भी लगवाई थी। एक इतिहासकार हुए हैं सर टॉमस रो, इन्होंने कहा था कि मुग़ल बादशाह ने मेवाड़ को बुद्धि से अधीन किया है, ना कि शक्ति से, क्योंकि इनके बीच कोई युद्ध तो हुआ नहीं था। तो ऐसा बोलते हैं, टॉमस रो ने कहा कि उन्होंने बुद्धि से अधीन किया है, ना कि शक्ति से। तो ये लाइन आप याद रखिए, क्वेश्चन आ चुका है ऐसा कि सर टॉ ये किसका कथन है, तो सर टॉमस रो का। <clears throat> amar singh जो थे इस संधि से काफ़ी निराश थे।
और वो राजकाज छोड़कर rajsamand में एक जगह है नौचौकी की पाल, वहाँ पर चले गए थे। ये वही नौचौकी की पाल है जहाँ आगे चल के raj singh rajsamand झील का निर्माण करवाएंगे। ये आप देख सकते हैं rajsamand झील। तो amar singh यहाँ से नौचौकी की पाल चले गए थे। क्वेश्चन आता है कि अगर मेवाड़, मुगल मेवाड़ संधि से नाखुश होकर, निराश होकर amar singh कौन से स्थान पर चले गए थे? तो rajsamand में नौचौकी की पाल पर। संधि का प्रस्ताव लेकर कौन आया? मेवाड़ की तरफ से थे हरिदास और शुभकर्ण, और मुगलों की तरफ से खुर्रम या शाहजहाँ, जो उस समय राजकुमार थे। तो वो संधि ले मुगलों की तरफ से खुर्रम और शाहजहाँ आए थे और मेवाड़ वालों की तरफ से हरिदास और शुभकर्ण। अब हम देखते हैं कर्ण सिंह के बारे में। अगले राजा बने कर्ण सिंह, amar singh के बेटे। एक तो इन्होंने udaipur में कर्णविलास और दिलखुश महलों का निर्माण करवाया था। इनका नाम कर्ण था तो कर्ण के नाम पर कर्णविलास और दिलखुश महलों का निर्माण करवाया था। और पिछोला झील में जगमंदिर महल का निर्माण शुरू करवाया था। ये आप देख सकते हैं जगमंदिर महल है पिछोला झील के बीच में, इसका निर्माण शुरू करवाया था। पूरा तो ये नहीं हुआ था इनके काल में, लेकिन निर्माण शुरू करवा दिया था। ये वही जगमंदिर महल है जहाँ पर विद्रोह के समय खुर्रम यानी कि शाहजहाँ ने शरण ली थी। शाहजहाँ का जब अपने पिता से उत्तराधिकार को लेकर भी संघर्ष चल रहा था और भी विद्रोह जब इसका चल रहा था, तो उसने यहीं पर आकर शरण ली थी। और ऐसा बताते हैं कि बाद में जब शाहजहाँ ने ताजमहल बनवाया था तो उसके आर्किटेक्चर की प्रेरणा भी उसे कहीं ना कहीं यहीं से मिली थी। आगे आते हैं जगत सिंह फर्स्ट, इनके बारे में देखते हैं। एक तो इन्होंने जगमंदिर महल का निर्माण पूरा करवाया, जो कर्ण सिंह के समय में प्रारंभ हो गया था उसका निर्माण इन्होंने पूरा करवाया और इसीलिए इसका नाम पड़ा जगमंदिर। कर्ण सिंह पूरा करवा देता तो कर्ण मंदिर हो सकता था इसका नाम, तो इन्होंने उसका नाम पूरा करवाया। दूसरा, इन्होंने जगदीश या जगन्नाथ मंदिर का निर्माण करवाया udaipur में। इसे जगन्नाथ राय का मंदिर भी कहते हैं। ये आप फोटो में देख सकते हैं जगदीश मंदिर। ये पंचायतन शैली में बना हुआ मंदिर है, यानी कि बीच में एक मंदिर और उसके चारों ओर चार छोटे-छोटे मंदिर, इस तरह की डिज़ाइन होती है, उसे पंचायतन शैली बोलते हैं। तो ये जगन्नाथ मंदिर पंचायतन शैली में बना हुआ है। एक बार जो जगत सिंह जी थे, ये पुरी में जो जगन्नाथ मंदिर है वहाँ पर दर्शन करने के लिए गए थे। तो जब ये वापस आए तो इन्हें सपने में भगवान जगन्नाथ ने दर्शन दिए। अगले दिन उन्होंने दरबार में बताया अपने मंत्रियों को, तो उन्होंने बोला कि हमें मंदिर का निर्माण करवाना चाहिए, और फिर इन्होंने इस भव्य मंदिर का निर्माण करवाया। तो इसीलिए इसे सपने में बना मंदिर भी कहते हैं, क्योंकि उन्हें सपने में भगवान ने दर्शन दिए और उसके बाद उन्होंने इसका निर्माण करवाया, तो इसे सपने में बना मंदिर भी कहते हैं। वास्तुकार थे इसके मुकुंद, अर्जुन और भाणा। इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं। देखिए, मुकुंद तो भगवान कृष्ण का नाम है, मंदिर भी विष्णु भगवान का है, कृष्ण भगवान का है, एक ही बात मान लीजिए, उन्हीं के अवतार थे।
तो जब महाभारत का युद्ध हो रहा था तो आपको याद है अर्जुन शुरू में युद्ध करने के लिए इच्छुक नहीं था, तो भगवान कृष्ण के कहने पर ही, उनके समझाने पर ही उसने शस्त्र उठाए थे। तो मुकुंद के कहने पर अर्जुन ने बाण चलाया। ये लाइन आप याद रखिए, मुकुंद के कहने पर, कृष्ण भगवान के कहने पर अर्जुन ने बाण चलाया। तो मुकुंद, अर्जुन और बाण से आप भाणा याद रख लीजिए। और पता ही है जगदीश मंदिर के बारे में बात कर रहे हैं, तो इसके वास्तुकार थे मुकुंद, अर्जुन और भाणा। इन्होंने एक मंदिर और बनवाया, इनकी धायमा थी नौजूबाई, जो बच्चों को, छोटे बच्चों को संभालने के लिए एक धायमा होती थी, उसे, उसके लिए उनकी धायमा थी नौजूबाई। उनका भी इन्होंने udaipur में मंदिर बनवाया था। और जगत सिंह अपनी दानवीरता के लिए काफ़ी प्रसिद्ध थे। इन्होंने बड़े बड़े दान किए थे गरीबों को, ब्राह्मणों को, तो इसलिए ये अपनी दानवीरता के लिए भी प्रसिद्ध थे। फिर आते हैं raj singh. raj singh जब शासक बने तो इन्होंने शाहजहाँ के विरुद्ध आक्रामक नीति अपनाई थी। कैसे अपनाई? एक तो उन्होंने चित्तौड़ के किले का पुनर्निर्माण शुरू करवा दिया। जो मुगल में, मुगल मेवाड़ संधि हुई थी उसकी शर्त थी कि चित्तौड़ का किला मेवाड़ को वापस मिल जाएगा, लेकिन आप उसका पुनर्निर्माण नहीं करवा सकते। लेकिन raj singh ने चित्तौड़ के किले का पुनर्निर्माण प्रारंभ करवा दिया। दूसरा, शाहजहाँ और औरंगजेब जो उसका पुत्र था उनका उत्तराधिकारी संघर्ष चल रहा था, तो उसमें इन्होंने औरंगजेब का साथ दिया। और तीसरा, एक टीका दौड़ का आयोजन करवाया, क्योंकि मुग़ल तो इस उत्तराधिकार संघर्ष में बिजी थे, औरंगज़ेब, शाहजहाँ, इनका अलग ही मैटर चल रहा था। तो इस बीच टीका दौड़ का आयोजन किया raj singh ने। टीका दौड़ क्या होती थी कि उसमें टीका का मतलब तिलक होता है, तो कई मुग़ल क्षेत्रों पर जो छोटे मोटे मुग़ल क्षेत्र थे उन पर इन्होंने आसपास के अधिकार कर लिया था। मुग़ल उस समय इन पर इतना ध्यान दे नहीं पा रहे थे और इसका फ़ायदा उठाते हुए raj singh ने कई मुग़ल क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया। इसे टीका दौड़ कहा गया। तो शाहजहाँ के विरुद्ध आक्रामक नीति अपनाई, चित्तौड़ किले का पुनर्निर्माण, औरंगजेब का साथ दिया उत्तराधिकार संघर्ष में, और टीका दौड़ का आयोजन कर कई मुगल क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया था raj singh जी ने। अब इन्होंने उत्तराधिकार संघर्ष में तो औरंगजेब का साथ दिया, लेकिन उसका आगे चल के सब जगह उन्होंने विरोध किया। <coughs> एक तो औरंगजेब जो था उसने जजिया कर लगाया था, जो नॉन मुस्लिम लोग थे उन पर, उनसे एक टैक्स वसूलते थे, उसका नाम था जजिया, इसका विरोध किया। इन्होंने राठौड़ सिसोदिया गठबंधन बनाया। सिसोदिया मेवाड़ के थे और राठौड़ मारवाड़ के। इनके बीच में गठबंधन हुआ जिसे राठौड़ सिसोदिया गठबंधन कहते हैं, क्योंकि ये अजीत सिंह जो थे मारवाड़ के, उनको वहाँ का शासक बनाना चाहते थे, औरंगजेब ये नहीं चाहता था। तो जोधपुर के अजीत सिंह की सहायता की थी इन्होंने औरंगजेब के विरुद्ध।
हिंदू मूर्तियों की रक्षा की। इन्होंने ऐलान करवा दिया था, क्योंकि औरंगज़ेब हिंदू मूर्तियों को तोड़कर वहाँ पर या तो तोड़ देता था या उनके स्थान पर मस्जिद बना देता था। तो इन्होंने अनाउंसमेंट कर रखा था बाकायदा कि अगर किसी को भी लगे पूरे हिंदुस्तान में कि अगर हम हिंदू मूर्तियों की रक्षा नहीं कर पा रहे हैं, मंदिरों को बचा नहीं पा रहे हैं, तो मुझे मैसेज कर देना और मैं संभाल लूँगा फिर उसको। इसी क्रम में क्या हुआ था कि मथुरा का श्रीनाथ जी की मूर्ति वहाँ से लाई गई थी, वो अभी हम बताएंगे आगे आपको, मंदिर पढ़ेंगे तब। एक हिंदू राजकुमारियों की रक्षा, उन्होंने ये भी घोषणा करवाई थी कि अगर औरंगज़ेब किसी भी हिंदू राजकुमारी के साथ जबरन विवाह करता है, जबरन बंदी बनाकर रखता है, तो भी मुझे बता देना और मैं उसको उसका विवाह जबरन नहीं होने दूंगा, या तो मैं कर लूँगा, कहीं और करवा दूंगा, लेकिन औरंगज़ेब के साथ नहीं होने दूंगा। इसी में कहानी है, चारुमती थी एक राजकुमारी रूपनगढ़ अजमेर की। ऐसा बताते हैं कि एक बार एक पोस्टर बेचने वाली आई थी उसके पास, तस्वीरें पेंटिंग्स बेच रही थी, तो चारुमती ने उससे कई सारी पेंटिंग्स खरीदी, सांगा की, कुंभा की, प्रताप की और योद्धाओं की। तो उसने कहा कि एक आपने इतनी सारी ली है, एक ये भी लो, और उसने उसको औरंगज़ेब की पेंटिंग दिखाई। फिर चारुमती और उसकी सहेलियों ने औरंगज़ेब की पेंटिंग पे जूतों से मार मार के उसकी हालत ख़राब करके उस पेंटिंग बेचने वाली को वापस पकड़ा दी और बोला कि जाके बोल देना औरंगज़ेब को। उसने जाके बोल दिया। तो औरंगज़ेब ने संदेश भेजा कि मेवाड़ के पास कि मैं raj singh के पास कि मैं चारुमती से विवाह करना चाहता हूँ। चारुमती ने मना कर दिया और उन्होंने संदेश भेजा raj singh जी के पास कि जिस तरह भगवान कृष्ण ने रुक्मणी का हरण किया था, उसी तरह आप भी मेरा हरण करके ले जाइए। और बाद में बताते हैं कि raj singh ने चारुमती से विवाह कर लिया था औरंगज़ेब का विरोध करते हुए। तो इस तरह उन्होंने हिंदू राजकुमारियों की भी रक्षा की थी। आगे देखते हैं raj singh जी ने जो मंदिर निर्माण के कार्य करवाए थे वो थे, पहला तो था श्रीनाथ मंदिर सिहाड़ नाथ द्वारा में। इसकी मूर्ति सोलह सौ बहत्तर में मथुरा से लाई गई थी गोविंद दास और दामोदर दास के द्वारा। जब औरंगज़ेब मूर्तियां तोड़ रहा था तो वो मथुरा की भी कई मंदिरों को उसने तोड़ा, तो गोविंद दास और दामोदर दास ने raj singh जी से संपर्क किया तो उन्होंने बताया कि आप मूर्तियों को यहाँ पर ले आइए और यहाँ हम यहाँ पर एक भव्य मंदिर बनवाएंगे। और उन्होंने नाथ द्वारा में श्रीनाथ जी का मंदिर बनवाया था, ये आप देख सकते हैं फ़ोटो में। एक द्वारिकाधीश मंदिर का निर्माण करवाया कांकरोली rajsamand में, ये द्वारिकाधीश मंदिर है। और udaipur में अम्बा माता का मंदिर का निर्माण करवाया। तो ये तीन प्रमुख मंदिर थे, श्रीनाथ मंदिर, द्वारकाधीश मंदिर, अम्बा माता मंदिर। क्वेश्चन आया कि मथुरा से श्रीनाथ जी की मूर्तियां कौन लेके आया, तो गोविंद दास और दामोदर दास। ये वल्लभ संप्रदाय के लोग थे, वहीं पर मंदिर का ये संभालते थे।
झील, एक तो rajsamand झील बनवाई, rajsamand में इन्हीं के नाम पर है raj singh rajsamand. दूसरा जाना सागर तालाब udaipur में बनवाया, इनकी माता का नाम था जाना, तो उन्होंने जाना सागर तालाब का नाम बनवाया। और त्रिमुखी बावड़ी udaipur में इनकी रानी के द्वारा बनवाई गई थी। तो ये तीन प्रमुख झीलें थीं। raj singh जी के दरबारी विद्वान थे, एक तो थे किशोरदास, जिनकी पुस्तक थी राजप्रकाश। किशोरदास जी की पुस्तक थी राजप्रकाश। एक थे सदाशिव भट्ट, उनकी थी राज रत्नाकर। और एक थे रणछोड़ भट्ट तेलंग, ये तेलंगाना के ब्राह्मण थे। एक तो इनकी raj prashasti है और दूसरी अमर काव्य वंशावली। इस अमर काव्य वंशावली से हमें शक्ति सिंह, जो कि प्रताप के छोटे भाई थे, और चेतक महाराणा प्रताप का घोड़ा, उनके बारे में भी जानकारी मिलती है। raj singh की उपाधियां देख लेते हैं। एक तो थी विजय कटकातु, यानी सेनाओं को जीतने वाला, और दूसरा हाइड्रोलिक रूलर। तो अगर क्वेश्चन आए कि ये उपाधियां हाइड्रोलिक रूलर किसकी है, तो raj singh जी की थी। विजय कटकातु, ये भी raj singh जी की उपाधियां थी। फिर हम raj prashasti के बारे में देखते हैं। पहली बात तो ये नौचौकी नामक स्थान पर बनी हुई है, rajsamand में है। rajsamand झील के पास 25 पत्थरों पर, rajsamand झील के पास नौचौकी की पाल नामक स्थान पर 25 पत्थरों पर एक शिलालेख है, या अभिलेख बोल दीजिए, वो संस्कृत का सबसे बड़ा अभिलेख है, जिसे raj prashasti कहते हैं। प्रशस्ति यानी प्रशंसा में लिखा गया लेख। पुराने राजा महाराजाओं के समय उनकी प्रशंसा में पत्थरों पर लेख लिख दिए जाते थे, उसे प्रशस्ति बोलते थे, अभिलेख भी बोल सकते हैं आप। तो rajsamand झील के पास नौचौकी नामक स्थान पर 25 पत्थरों का संस्कृत का सबसे बड़ा अभिलेख है, उसे raj prashasti बोलते हैं। इसमें जानकारियाँ क्या-क्या मिलती है? बापा रावल से लेकर raj singh तक की पूरी जानकारियाँ मिलती है। एक मुग़ल मेवाड़ संधि के बारे में भी जानकारी मिलती है, जो अभी हमने पढ़ी थी, मुग़लों और मेवाड़ के बीच संधि हुई थी, उसके बारे में जानकारी है। शक्ति सिंह के बारे में जानकारी है, प्रताप के छोटे भाई जो थे उनके बारे में है। और अकाल राहत कार्य के बारे में बताया गया है कि झील का निर्माण करवाया गया था, ये rajsamand झील थी, इसका निर्माण अकाल राहत कार्यों के लिए करवाया गया, इसके बारे में भी जानकारी मिलती है। ऐसा बोलते हैं कि raj singh जी एक बार अपने किसी समारोह में, विवाह समारोह में जा रहे थे और रास्ते में गोमती नदी का पानी बहुत उफान पर था, तो उन्हें दो तीन दिन तक वहीं इंतज़ार करना पड़ा, वो नदी पार नहीं कर पाए, तो वो काफ़ी गुस्से में आ गए और उन्होंने उस गोमती नदी का पानी रोककर वहाँ पर ये rajsamand झील का निर्माण करवाया।
ऐसा भी है कि एक बार वो किसी पंडित के पास गए कि मैंने बहुत सारे, मतलब गुस्सैल स्वभाव के थे raj singh जी, तो उन्होंने बोला कि मैंने कई पाप किए हैं तो मुझे कुछ उपाय बताइए प्रायश्चित करने का। तो उस समय बोलते हैं कि अकाल पड़ा हुआ था मेवाड़ में और बेरोज़गारी भी बहुत ज़्यादा थी, तो उन्होंने बताया कि आप एक झील का निर्माण करवाइए और जिससे लोगों को भी रोज़गार मिलेगा और अकाल राहत कार्य का भी काम हो जाएगा। तो उन्होंने लोगों को लगाया झील के खुदाई में और बोला कि दिन में खुदाई करो और शाम को खुदाई के बदले अनाज लेकर जाओ। तो ये जो अब आज हम पढ़ते हैं मनरेगा, उसका प्रारंभ उसी समय में हो गया था, raj singh जी के समय में। तो इन्होंने अकाल राहत कार्यों के लिए rajsamand झील का निर्माण करवाया। ये आप देख सकते हैं संस्कृत का जो raj prashasti है शिलालेख, उसका एक छोटा सा फ़ोटो लगाया है मैंने। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की वीडियो, इसमें हमने raj singh जी तक का पढ़ लिया है। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगले वीडियो में हम मेवाड़ का हिस्ट्री का अगला पार्ट लेंगे और हम amar singh सेकंड के बारे में पढ़ेंगे। Thank you for watching, bye.